हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। तो आज की हमारी रेसिपी है पनीर टिक्का। इसे बनाना बहुत ही आसान है और यह झटपट विधि से बहुत ही जल्द 10 मिनट में लगभग बन जाती है। तो चलिए इसे बनाना सीखते हैं। इसे बनाने के लिए हमने 250 ग्राम पनीर को बड़े-बड़े टुकड़ों में काट लिया है। लाल, पीली, हरी शिमला मिर्च, प्याज, टमाटर को हमने बड़े-बड़े स्लाइस में काट लिया है। फिर हमने 150 ग्राम दही लिया है। हमें उसका पानी अच्छे से निकाल लेना है, क्योंकि अगर हम इसमें नमक डालेंगे तो ये पानी और छोड़ेगा, इसलिए हमें पहले से ही इसका पानी निकाल लेना है। अब निकले हुए पानी के दही को हम एक कटोरी में लेंगे, उसमें थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला और स्वाद के अनुसार नमक, थोड़ा सा टिक्का मसाला और थोड़ा सा जीरा और रेड चिली फ्लेक्स डालकर हमें इसे अच्छे से फेंट लेना है। दोस्तों याद रखें, दही में बहुत जल्दी लम्स पड़ जाते हैं, तो हमें इस दही का, इस पेस्ट का सारा लम्स अच्छे से निकाल लेना है। जब ये सारा लम्स अच्छे से निकल जाएगा तब हम इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट बाद फिर हम इसमें एक कटोरी के लगभग बेसन मिला लेंगे। बेसन मिलाकर हमें इसे अच्छे से एक थिक पेस्ट बना लेना है। थिक पेस्ट बनाने के बाद इसका कलर थोड़ा डाउन हो जाता है। अगर आप चाहें तो हल्दी इसमें डाल सकते हैं या फिर स्किप कर सकते हैं। हमने इसमें थोड़ा सा हल्दी डाला है क्योंकि हमें टिक्का में थोड़ा पीलापन अच्छा लगता है। फिर हमने थोड़ा सा पानी डालकर इसको थोड़ा पतला पेस्ट बना लिया है और इसको अच्छे से फेंट लिया है। अब हमारा जो फेंटने के बाद हमारी लास्ट की कंसिस्टेंसी ऐसी हो जाती है। फिर हम इसमें पनीर, शिमला मिर्च, प्याज, टमाटर जो हमने बड़े-बड़े स्लाइस में काट के रखा है उसको डाल देते हैं। डालकर हम इसे अपने सॉफ्ट सॉफ्ट हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब सारे पनीर, शिमला मिर्च, प्याज, टमाटर पे ये जो बैटर है अच्छे से लग जाएगा तब हम इसे एक स्टिक में अच्छे से पिरो लेंगे। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी नई नई रेसिपी आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो हमने इसे अच्छे से पिरो लिया है। आप चाहे तो इसे ऐसे ही सेलो फ्राई कर सकते हैं, पर टिक्का का मतलब होता है हमें इसे अच्छे से पिरो कर एक स्टिक में लगाकर इसे अच्छे से करना। हमने ऐसे करके अपने तीन स्टिक में पिरो लिया है। फिर हम पैन गर्म करते हैं। पैन पे हम भर भर के बटर लगाते हैं।
बटर तो मुझे नहीं पसंद, फिर भी मैं लगा लेती हूँ क्योंकि इसके साथ बटर ही अच्छा लगता है, नहीं तो बाकी टाइम मैं देसी घी का यूज़ करती हूँ। फिर हमने हाई और मीडियम फ्लेम पे इसे अच्छे से सेक लिया है। दोस्तों, ये इतना टेस्टी बनता है कि अगर आप एक बार बना लेंगे तो बार-बार बनाने का जी करेगा और ये बहुत जल्द ही बन जाता है। अगर आपके घर में कोई गेस्ट आए हैं और आप 10 मिनट में इसे बनाना चाहते हैं तो बहुत ही आसानी से बन जाए। हमें इसे उलट पलट कर अच्छे से पका लेना है। दोस्तों, इसे हमें पूरे अच्छे तरह से पकाना ज़रूरी है, नहीं तो इसका बेसन कच्चा रह जाएगा और इसका सारा टेस्ट बिगड़ जाएगा। फिर हम इसमें थोड़ा सा और बटर डालेंगे और इसे अच्छे से सेक लेंगे। तो दोस्तों, मैं आपसे एक बार फिर से कहना चाहती हूँ कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे हमारे वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे और आप हमारे रेसिपी को देख पाएँ। तो हमने इसे अच्छे से देखिए कैसे अब लाल हो रहा है, हमने इसे अच्छे से सेक लिया है। सेकने के बाद हम फिर इसको फ्लेम को बंद कर देंगे। फ्लेम बंद हो जाएगा तो थोड़े टाइम के लिए ये ठंडा होगा। ठंडा होने के बाद ये सेट हो जाएगा। सेट हो गया है अब ये, तो हम इसको निकाल लेंगे। इसे अच्छे से कितना टेस्टी लग रहा है। फिर हम इसको डायरेक्ट फ्लेम पे टेक्सचर देने के लिए इसे थोड़ा-थोड़ा और सेक लेंगे। सेकने के बाद हम इसको एक प्लेट में निकालेंगे। फिर हम इसमें थोड़ा सा चाट मसाला और थोड़ा नींबू का रस डालकर सर्व कर लेंगे। दोस्तों, ये वाकई बहुत टेस्टी बनता है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो आज की हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और अगली रेसिपी आप कौन सी चाहते हैं ये भी हमें कमेंट बॉक्स में लिखें, हम उस रेसिपी को ज़रूर बनाएंगे। तो मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।